हेलो दोस्तों, welcome back once again DPS Learning Point. कहते हैं ना दोस्तों कि इंसानियत इंसान को इंसान बना देती है, मेहनत और लगन हर काम को आसान बना देती है, वरना कौन पूछता है इन पत्थरों को। एक आस्था है जो पत्थर को भगवान बना देती है। इसी उम्मीद और जुनून के साथ मैं आपके सामने प्रस्तुत हूँ और आपका बहुत बहुत स्वागत है DPS Learning Point पर। आज की इस क्लास में हम जानेंगे prakash ka pravartan तथा अपवर्तन के बारे में। class 10th का आपका एनसीईआरटी बुक का यानी कि फिजिक्स का पहला चैप्टर है prakash ka pravartan तथा अपवर्तन। तो हम सबसे पहले बात करते हैं प्रकाश के परावर्तन के बारे में। देखिएगा, आप अपने चारों तरफ जिन चीज़ों को देखते हैं उसका एक मेन कारण होता है प्रकाश। अगर प्रकाश ना हो तो उसकी उपस्थिति के बगैर हम किसी भी चीज़ को नहीं देख पाएंगे। अगर आपके कमरे में बहुत थोड़ा सा थोड़ा सा प्रकाश आ रहा होता है तब भी आप उन चीज़ों को देख पा रहे होते हैं। क्या होता है कि जब बिल्कुल ही लाइट चली जाती है या फिर बिल्कुल सूर्य का प्रकाश भी नहीं आता है, तब उस स्थिति में आप वस्तुओं को बिल्कुल भी नहीं देख पाते हैं। अब प्रकाश जो है, प्रकाश के स्रोत की अगर हम बारे में बात करें तो प्रकाश जो स्रोत है वो दो प्रकार का होगा। एक तो होगा मानव निर्मित और दूसरा होगा आपका प्राकृतिक। प्राकृतिक की बात करें तो आपका सूर्य है, चंद्रमा है, तारे हैं, ये सभी हैं जिनसे कि हमारे लिए प्रकाश मिलता है और हमें चीज़ों को देखने में मदद करता है। दूसरी हम बात करें मानव निर्मित के बारे में। मानव निर्मित में आपका जो है मोमबत्ती है, आपका दीपक है, आपका बल्ब है, ये सभी हैं, ये एक मानव निर्मित प्रकाश के स्रोत हैं जिनसे हमें प्रकाश प्राप्त होता है। तो सारा निष्कर्ष निकल के ये आया कि प्रकाश जो है वो एक प्रकार की ऊर्जा है जिससे हमें वस्तुओं को देखने में बहुत ज़्यादा आसानी होती है। तो क्लियर हुआ आपका पॉइंट कि प्रकाश क्या होता है। चलिए अब हम बात करते हैं प्रकाश के गुणों के बारे में कि आखिर प्रकाश के कौन-कौन से गुण होते हैं। तो प्रकाश पहली बात सीधी रेखाओं में जाएगा, लहराता हुआ नहीं जाएगा, ऐसे करके यूं जा रहा है, या जैसे आप साइकिल को चलाते हैं लहरा लहरा के, तो वैसा नहीं करता है। प्रकाश जो है वो सीधी रेखा में गमन करेगा। दूसरी बात, प्रकाश को किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, वो किसी का सहारा नहीं लेता, जैसे कि भाई मुझे वहां पर पहुंचा दो, ये कुछ भी नहीं होता। वो सिंपल रूप से अपने चला जाता है निर्वात में। निर्वात यानी कि वायु में कह सकते हैं, वायु में जो प्रकाश है उसे हम निर्वात बोलते हैं। अब हम बात करें कि निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है, तो निर्वात में प्रकाश की जो चाल है वो तीन गुणा दस पे घात आठ मीटर पर सेकंड की स्पीड से ये जा सकता है। अगर हम बात करें कि वह किस किन किन वस्तुओं में गमन कर सकता है, तो जे जो वस्तुएं आपकी पारदर्शी होती हैं उनके लिए हम कहते हैं कि ये उसमें जा सकता है। पारदर्शी वस्तुएं कौन-कौन सी होती हैं? जिन वस्तुओं में हम आर पार देख पाते हैं उनके लिए हम कहते हैं पारदर्शी वस्तुएं। तो उसमें प्रकाश जो है गमन कर जाएगा। किन किन में नहीं जाता? तो ये अपारदर्शी वस्तुएं में बिल्कुल नहीं जाता। अपारदर्शी वस्तुएं कैसे कहते हैं? यानी कि वे वस्तुएं जिनके लिए हम आर पार नहीं देख पाएं उन्हें हम कहेंगे अपारदर्शी वस्तुएं। जैसे कि आपका लोहा है, लकड़ी है, इनमें आप आर पार नहीं दे सकते। पारदर्शी कौन सी है? जैसे कि पानी है, इसमें आप देख सकते हैं। पन्नी है, पन्नी जो है वो अल्प अपारदर्शी होती है, इसमें आप पूर्ण रूप से नहीं देख पाते हैं। एक आपका कांच है जो बिल्कुल प्लेन कांच है और इसके दोनों साइड पे पॉलिश नहीं की गई है, तो वो आपका पारदर्शी होता है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। अगर हम बात करें प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की, तो प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य है वह चार हज़ार से लेके चार हजार एंगस्ट्राम से लेके आठ हजार एंगस्ट्राम तक होती है। प्रकाश की चाल चार हजार एंगस्ट्राम से लेके पाँच हजार, सॉरी, आठ हजार एंगस्ट्राम तक होती है। अब हम बात करते हैं प्रकाश के परावर्तन के बारे में। तो प्रकाश के परावर्तन को जानने से पहले हम इन चीज़ों को मिटाते हैं, तब आपको समझाते हैं प्रकाश का परावर्तन। देखिएगा प्रकाश का परावर्तन क्या होता है, हम सबसे पहले हेडिंग डालेंगे, आप भी कॉपी और पेन लेके बैठ जाइए जिससे चीज़ें आपको समझ में आने लगे। प्रकाश का परावर्तन क्या होता है? प्रकाश का परावर्तन देखिएगा, प्रकाश जब किसी चिकनी सतह पर टकराता है जाके तो वह उसी माध्यम में वापस लौट जाता है। किस माध्यम में? आप इसको एक चित्र के माध्यम से समझते हैं। जैसे कि मान लो कि ये एक है आपका चिकनी तल है, कोई भी चिकना तल है, जैसे कि आपका शीशा है, दर्पण है, और कोई भी आपका जो प्लस्तर, सॉरी क्या बोलते हैं, फर्श है आपका, तो इसमें क्या होगा, कोई प्रकाश की किरण इस प्रकार से यहाँ पर आएगी, ठीक है, इस तल पे आई। अब ये आपका जो है वो माध्यम एक होता है, ठीक, माध्यम एक, और ये जो है वो माध्यम आपका दूसरा होगा, माध्यम दूसरा। तो जब प्रकाश की किरण एक माध्यम में आएगी किसी चिकनी सतह पर तो क्या होगा, यहां पर हम एक अभिलंब खींच देते हैं, यहां से ये टकराकर पुनः उसी माध्यम में वापस लौट जाती है, और इसी घटना को हम कहते हैं प्रकाश का परावर्तन। नहीं समझ में आया? दोबारा समझ लो, सरल शब्दों में समझ लो। भैया आपने क्या किया, एक शीशा लिया है, दर्पण जैसे आप देखते हैं अपनी शक्ल के लिए, उसको आप लेके गए धूप में, अब प्रकाश की किरण उस पर आई और टकरा के वापस उसी माध्यम में लौट गई। ऐसा तो नहीं कि आपके पैरों तले आ गई। बात समझ में आ रही नहीं आ रही है? जैसे कि आपके घरों में जब शीशा वगैरह फूट जाता था तो आप छोटे होते थे, उसके टुकड़े को ले जाके बाहर क्या करते थे, प्रकाश सूर्य की लाइट में चले जाते थे और उस पर उसकी जो किरणें गिरती थी आप दूसरे के मुंह पे गिराते थे, उसको उसकी जो चमक है उसके मुंह पे गिराते थे, उसके लिए वो चौंधिया जाता था आदमी। जब चौंधिया जाता था तो आपने, आप नहीं जानते थे वो प्रकाश का परावर्तन हो रहा है, लेकिन वो प्रकाश का परावर्तन हो रहा था। यानी कि जब प्रकाश किसी चिकनी सतह पर आके टकराता है पुनः वापस उसी माध्यम में लौट जाता है, इसी घटना को हम कहते हैं प्रकाश का परावर्तन। अब देखिए यहाँ पर जो प्रकाश की किरण आ रही है, जो आ रही होती है तो उसको हम बोलते हैं आपतित किरण, ठीक है, आपतित किरण, ये आपकी आपतित किरण होगी। और जो प्रकाश की किरण जा रही होती है यहां से टकरा कर, उसे हम बोलते हैं परावर्तित किरण, परावर्तित किरण, ये परावर्तित किरण है जो यहां से जा रही है। सिंपल सी बात है, जो प्रकाश की किरण यहां से आपतित होगी तो यहां पर एक कोण बनाएगी जिसे हम आई बोलेंगे। आई क्यों इसके लिए दर्शाते हैं, इसे इंग्लिश में कहते हैं इंसिडेंट रे, तो इसलिए हम इसे आई से दर्शाते हैं। अब ये रिफ्लेक्ट हुई है यहां से, यानी कि परावर्तित हुई है, तो हम इसे दर्शा देंगे आर से, आर से। क्लियर हुआ? अब प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं। पहला नियम क्या है मैं आपको समझा रहा हूं। पहला नियम यह है कि आपतित किरण के द्वारा बनाया गया कोण यानी कि आई बराबर होगा परावर्तित किरण के द्वारा बना कोण के बराबर। ये कोण जो है वो आपस में कैसे होते हैं, बराबर होते हैं। ये आपका पहला नियम है परावर्तन का। दूसरे नियम की अगर हम बात करें तो दूसरा नियम ये कहता है कि जो आपतित किरण है और परावर्तित किरण है और इसका ये जो हम बोलते हैं अभिलंब, अभिलंब, ठीक है, अभिलंब तीनों एक ही तल पर होते हैं। आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल पर होते हैं। इसको हम बोलते हैं आपतन बिंदु, आपतन बिंदु। क्लियर हुआ? इसे हम बोलेंगे आपतन बिंदु। तो परावर्तन के दो नियम हैं, आप कॉपी पेन उठाइए और लिख लीजिए कि पहला इसका कोण बराबर होते हैं और दूसरी बात इसकी जितने भी ये है आपतित किरण, परावर्तित किरण, अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। ये हैं परावर्तन के दो नियम। उम्मीद करता हूं कि आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। चलिए चलिए अब हम बात करते हैं दर्पण के बारे में कि दर्पण क्या होता है। तो देखिएगा कि एक आपका प्लेन कांच है, ठीक, प्लेन कांच है और इसके एक साइड पर हम पॉलिश कर देते हैं और इसका दूसरा जो पृष्ठ है वो परावर्तक पृष्ठ होता है, यानी कि ये वाला जो पृष्ठ है वो आपका कैसा है, परावर्तक पृष्ठ है। तो उस कंडीशन में आपका दर्पण का बनके तैयार हो जाता है, यानी कि दर्पण बनके तैयार हो जाता है। यानी कि यहाँ से जो प्रकाश की किरण आ रही है इसे हम क्या बोलेंगे, आपतित किरण, मैं आपको बता चुका हूँ पहले से। और ये वाली जो किरण है वो जा रही है, इसको हम क्या बोलेंगे, परावर्तित किरण, परावर्तित किरण, ठीक है। और ये यहाँ पर क्या होगा, अभिलंब होगा। तो जब किसी समतल कांच के एक तरफ हम पॉलिश कर देते हैं और दूसरे पृष्ठ जो है वो आपका परावर्तक होता है, उसको हम कहते हैं दर्पण बनके तैयार हो गया। अब आप जब नाके आते हैं तो सबसे पहले आप जब बालों को काटते हैं, ठीक है, तो दर्पण के सामने आते हैं तो वह जो है वो आपका समतल दर्पण होता है, यानी कि दर्पण होता है। अब दर्पण आपके दो प्रकार के होते हैं, पहला होता है आपका समतल दर्पण, दूसरा होता है आपका गोलीय दर्पण। समतल दर्पण ये जो मैं आपको बता चुका हूँ ये समतल दर्पण होता है। अगर हम समतल दर्पण की कुछ गुणों के बारे में जानकारी देना चाहें तो देखिएगा, समतल दर्पण में अगर कोई भी चीज़ बी वेग से आ रही है, यानी कि आप धीमे धीमे जा रहे हैं इस प्रकार से सामने उसकी तरफ, तो उसमें जो उसका जो प्रतिबिंब है उसमें, यानी आपका इमेज है, वो दुगनी स्पीड से आता हुआ दिखाई देगा। अगर क्या होगा, यही इसका जस्ट हम उल्टा करें, वस्तु स्थिर हो जाए और जो आपका दर्पण है उसको पास में लेके आया जाए तो होगा क्या, जो प्रतिबिंब होगा तो वो दुगनी स्पीड पे आता हुआ प्रतीत होगा। आपको ये चीज़ दर्पण के बारे में, यानी कि समतल दर्पण के बारे में क्लियर हो गई होगी। अब हम बात करते हैं गोलीय दर्पण के बारे में कि गोलीय दर्पण क्या होता है। तो मान लीजिए आपका कोई खोखला गोला है, खोखला गोला समझते हैं, जैसे कि, जैसे कि आपकी गेंद है, ठीक, गेंद जो है वो कांच की है आपकी, राइट ना, और वो खोखली है अंदर से। अगर उसको एक तरह से हम काट दें, जैसे कि आपकी गेंद कुछ इस प्रकार से होती है, ठीक है, ये गेंद है, और हमने क्या किया, इसका एक साइड क्या किया, मैंने काट दिया, ठीक है, इस प्रकार से एक साइड को काट दिया। और जब हम इसकी एक साइड पे चांदी की पॉलिश या फिर कलई कर देते हैं, कर दिया, एक साइड पे हमने क्या कर दिया, कलई कर दी। तो इसका जो दूसरा परावर्तक पृष्ठ होता है, वह दूसरा जो पृष्ठ होता है वह परावर्तक पृष्ठ होता है। तो हम कहते हैं कि आपका गोलीय दर्पण बनके तैयार हो गया। नहीं समझ में आया? यानी कि कोई खोखली गोली, खोखला आपका पृष्ठ है, जैसे गेंद को आपने काट दिया था, उसके बाहरी साइड पे अंदर की साइड पे आपने पॉलिश कर दी, तो गोलीय दर्पण बन के बना। यानी कि ऐसा दर्पण जो गोल आकृति में हो, है ना, गोलीय हो, जिसका कर्व के रूप में हो, उसे हम कहेंगे गोलीय दर्पण। अब हम बात करते हैं गोलीय दर्पण कितने प्रकार का होता है। तो गोलीय दर्पण जो है आपका वो दो प्रकार का होता है, ठीक है। पहला है आपका अवतल दर्पण, ठीक, अवतल दर्पण, अवतल तो है ही, दर्पण लिखा हुआ है, अवतल दर्पण। अवतल दर्पण में क्या होगा, जैसे कि आपका ये बना हुआ है तो इसके बाहरी साइड पे इसकी पॉलिश कर दी जाएगी, ठीक है, और अंदर की जो सतह है इसकी वह परावर्तक होगी। तो इसमें क्या होगा कि जब भी प्रकाश की किरण आएगी इसमें, यानी कि जब भी प्रकाश की किरण कोई भी आएगी इस पे और जब टकराएगी तो क्या होता है, सबसे पहले हम एक इस प्रकार से मुख्य अक्ष बना दे रहे हैं, इसको हम क्या कहते हैं, मुख्य अक्ष कहते हैं, ठीक है, इस प्रकार से ये यहाँ पर इसका ध्रुव होता है। इन सारी चीज़ों को मैं एक एक करके बताऊंगा। ये इसका ध्रुव होता है जिसे हम पी बोलते हैं, ठीक है, पोल। तो जब भी कोई भी प्रकाश की किरण इस मुख्य अक्ष के समांतर आती है यहाँ पे, तो क्या होता है, वह इससे टकरा कर और फोकस बिंदु से होकर गुजरती है। यहाँ पर आ गई ये वाली प्रकाश की किरण, तो यहाँ पर आकर ये फोकस बिंदु से होकर गुजरेगी। तो यहाँ पर जिस और फोकस बिंदु किसे कहते हैं, जहाँ पर ये प्रकाश की किरणें मिलती हैं उसको हम कहते हैं फोकस बिंदु। ये काम होता है आपका अवतल दर्पण का। अब हम बात करते हैं उत्तल लेंस, उत्तल दर्पण के बारे में। उत्तल दर्पण में क्या होगा, देखिएगा, इसके गोलीय, जो गोलीय पृष्ठ है आपका, इसके अंदर की साइड हम पॉलिश कर देंगे, ठीक है, अंदर की साइड पे हम पॉलिश कर देंगे, और इसके जो बाहरी साइड होती है वह आपकी परावर्तित पृष्ठ होगी। इसमें क्या होता है कि जब भी कोई प्रकाश की किरण गिरती है, यानी कि प्रकाश की किरण यहाँ पर आई तो यह प्रकाश की किरणों को बिखा बिखेर देता है इस प्रकार से। जब भी कोई प्रकाश की किरणें आएंगी यहाँ पर, वह उनको बिखेर देगा, ठीक है। जब भी कोई प्रकाश की किरणें आएंगी बिखेर देगा ये। जब भी कोई प्रकाश की किरणें यहाँ पर आएगी और ये बिखेर देगा, इनको हम क्या कहते हैं, ये आपका होता है उत्तल दर्पण। और ये प्रकाश की किरणों को क्या करता है, जब भी आती है तो इनको इकट्ठा कर देता है। ये आपने बहुत अच्छे से समझ में लिया होगा। एक बार दोबारा रिकॉल करते हैं कि गोलीय दर्पण क्या होते हैं। तो ऐसा खोखला गोला जिसके आधा आधा काट दी, ऐसा गोला जिसको हम आधा आधा काट दें, खोखला गोला होगा, और एक साइड पे पॉलिश करते हैं तो हमारा गोलीय दर्पण बनके तैयार हो जाता है। अगर हम इसके बाहरी साइड पे पॉलिश कर दें और अंदर की जो साइड है वो परावर्तक पृष्ठ हो, तब हम कहेंगे कि अवतल दर्पण का निर्माण हो गया, यानी कि अवतल बनके तैयार हो गया। ये अवतल दर्पण क्या करता है, जब भी प्रकाश की किरणें इसके समांतर आती हैं मुख्य अक्ष के, तो यह उनको इकट्ठा कर देता है, उसे हम कहते हैं अवतल दर्पण।
अगर हम बात करें उत्तल दर्पण की, तो उत्तल दर्पण की क्या होता है, इसके अंदर की सतह पर यानी कि दबी हुई सतह पर हम पॉलिश कर देते हैं और जो बाहर का पृष्ठ होता है वह परावर्तक पृष्ठ होता है और इससे जो आने वाली प्रकाश की किरणें हैं वह उनको बिखेर देता है। समझ में आ गई बात, यानी कि इनको ये बिखेर देगा। ये था आपका थोड़ा सा बेसिक इंट्रोडक्शन चैप्टर नंबर prakash ka pravartan तथा अपवर्तन का। ठीक है, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में इसी के कुछ प्रतिबिंबों के साथ, यानी कहाँ कहाँ पर ये यूज होते हैं, कहाँ पर इनकी और एप्लीकेशंस होती हैं, उन सब के बारे में जानेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ। और एक बात और, अगर आपने इस, इससे कुछ सीखा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक बटन दबाने से कुछ नहीं जाता, लेकिन हमारा उत्साहवर्धन होता है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।